गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम कक्षा चार का जो हमने पार्ट तीन शुरू किया था, गोनू झा की कुश्ती, उसे ही आगे पढ़ेंगे। लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था कि जो गोनू झा थे, उन्होंने जो ज्वाला सिंह पहलवान था, उसकी चुनौती स्वीकार कर ली थी। तो आगे देखिए, जो गोनू झा थे, वो देखने में बहुत कमज़ोर से व्यक्ति थे। मतलब वो लगते नहीं थे कि वो पहलवान हैं। तो ज्वाला सिंह उन्हें देखकर बहुत अचंभित सा हुआ कि इस कमज़ोर से आदमी ने मेरी चुनौती स्वीकार की है। पर जो महाराज थे, वो समझ गए थे कि जो गोनू झा हैं, वो कुछ ना कुछ जो उन्होंने इसका चुनौती स्वीकार किया, वो कुछ ना कुछ सोच समझ कर की होगी। यानी उनके दिमाग में कुछ ना कुछ ज़रूर चल रहा होगा। तो गोनू झा ज्वाला सिंह से कहने लगे कि हाँ भाई ज्वाला सिंह, तुमने तो लगातार कई कुश्तियाँ तुम, जो कुश्तियों के मुकाबले हैं, तुम जीतते आए हो। तो तुम यानी कुश्ती के बहुत बड़े ज्ञानी हुए। तो तुम कुश्ती की जो सरगम है उसके बारे में तो अवश्य जानते होंगे। ज्वाला सिंह यह सुनकर थोड़ा अचंभित सा हुआ कि कुश्ती की सरगम क्या होती है, पर वो मन ही मन सोचने लगा, थोड़ा चिंतित सा होने लगा। तब गोनू झा कहने लगे कि अरे भाई, तुम कुश्ती की सरगम नहीं जानते, तुम कैसे पहलवान हो, तुमने इतने मुकाबले कैसे जीत लिए? तब ज्वाला सिंह कहने लगा कि जानता हूँ, क्यों नहीं जानता, मैं कुश्ती का जो मुकाबला है वो जानता हूँ। और पर ये जो मन, ये जो ज्वाला सिंह कह रहा था वो मन में डर से कह रहा था, अंदर ही अंदर मन में वो घबरा था, घबरा रहा था, घबरा कर उसने जो है ये बातें कही। तब गोनू झा कहने लगे कि ठीक है, जब तुम कुश्ती की जो सरगम है, लय ताल सब जानते हो, तो कल हम जो कुश्ती का मुकाबला होगा वो हमारा सुर लय ताल के साथ होगा और साथ में हम काल भैरव राग में मुकाबला करेंगे। काल भैरव जो राग है वो गंभीर राग है जिस तरह से, उसी तरह से हम अपने जो कुश्ती का मुकाबला है पूरे जोश और गंभीर तरह से अपना जो मुकाबला है वो करेंगे। ये बात गोनू झा ने ज्वाला सिंह से कही। ज्वाला सिंह ने उस समय सिर हिला दिया कि ठीक है, हम मुकाबला कल करेंगे, पर जो उनका मन था वो अंदर डर रहा था, कांप रहा था, क्योंकि आज तक उन्होंने इस तरह की जो कुश्ती है वो नहीं लड़ी थी। इस तरह की कुश्ती का मुकाबला जो गोनू झा बता रहे थे, आज तक ज्वाला सिंह ने ऐसा जो मुकाबला है वो नहीं किया था। अब रात को ज्वाला सिंह शाही अतिथि गृह में चले गए। शाही अतिथि गृह क्या होता है? जहाँ पर जो राजा होते हैं, उनके जो अतिथि होते हैं वो विश्राम करते हैं और रहते हैं। तो शाही अतिथि गृह में जब ज्वाला सिंह गए तो उन्होंने वहाँ पर रात का खाना जो खाया, रात का खाना खाने के बाद जब वो आराम करने लगे तो उनके मन में यही उधेड़बुन यानी चिंता चल रही थी कि कल मुकाबला कैसे होगा, जो ये कुश्ती का जो नया तरीका है ये पता नहीं कैसा है और कैसे कल मुकाबला होगा। तभी वहाँ पर एक दरबारी आया और वो बोला कि पहलवान जी, कल जो कुश्ती है उसको देखने में बहुत मज़ा आएगा। जो कुश्ती का मुकाबला कल होगा गोनू झा और आपके बीच, उसे देखने में बहुत ही मज़ा आएगा।
तब दरबारी और कहने लगा कि जो गोनू झा हैं, वो थोड़े से पटक ताल में तो कच्चे हैं, पर जो उनका खेलने का तरीका है, वो बहुत ही निराला है। है, उसके बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता जिस तरह से वो खेलते हैं। आप अपनी आँख की पलक भी नहीं झपकेंगे, यानी आपकी आँखें भी बंद नहीं होंगी, तब इतने में ही वो आपको जो आपकी रीढ़ की हड्डी है वो तोड़ देंगे। इस तरह से खेलेंगे कि आपकी जो रीढ़ की हड्डी है एकदम ही टूट जाएगी। इस तरह से वो खेलते हैं। ये बात सुनकर जो ज्वाला सिंह हैं, उनके होठ और गला सूखने लगा और वो अपने जो होठ हैं उन पर अपनी जीभ फेरने लगे। दरबारी कहने लगा कि वैसे आपने जो विद्या है, कुश्ती की विद्या कहाँ से सीखी? तब ज्वाला सिंह कहने लगे कि जो विद्या है मैंने ये दिल्ली से सीखी है। दिल्ली में इस विद्या को मैं सीख कर आया हूँ। आइए अगले पेज पर। तब दरबारी कहने लगा, ठीक है, आप ये विद्या सीख कर आए हैं, आप इस जो कुश्ती के दाव पेच यानी जो तौर तरीके हैं जो आप सीख के आए हैं, ठीक है, पर अगर कुश्ती में लय, तान और ताल ना सीखी तो क्या सीखा? अगर इसके बारे में नहीं पता तो क्या सीखा हुआ? जो गोनू झा हैं, दरबारी कहने लगा कि जो गोनू झा हैं वो जो राग काल भैरव है उसके उस्ताद हैं। राग क्या काल भैरव जो गंभीर राग है उसके वो उस्ताद है। उसके आप ये देखिए जो काल भैरव है बड़े ही क्रोधीमल है। क्रोधीमल का मतलब गुस्से वाले पहलवान है, यानी वो जो भी मुकाबला करते हैं बड़े गुस्से में और गंभीर तरह से अपना मुकाबला करते हैं काल भैरव। तो आप ये सोचिए जब काल भैरव जो गोनू झा हैं वो राग काल भैरव के उस्ताद है, तो आप ये देखिए जो गोनू झा हैं वो किस तरीके से जो कुश्ती का मुकाबला है करते होंगे। अब ये बात सुनकर जो ज्वाला सिंह है वो डर गया और उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे, और जो उसका मानसिक बल था, बुद्धि बल था, वो टूट रहा था, मानसिक शक्ति उसकी टूट रही थी और डर, वो बहुत ज़्यादा डर रहा था। अब डर के मारे दरबारी को ज्वाला सिंह कहने लगे कि तुम अब मुझे आराम करने दो और यहाँ से चले जाओ। तभी दरबारी वहाँ से हंसता हुआ वहाँ से चला गया। जब सुबह हुई तब जो मिथिला नरेश थे वो अखाड़े में अपनी गद्दी पर बैठ गए। अखाड़े का जो मुकाबला शुरू होना था उसे देखने के लिए वो गद्दी पर बैठे। अखाड़े में गोनू झा पहुँच चुके थे और वो मुकाबला करने के लिए तैयार थे और बहुत ज़्यादा जो भीड़ थी वहाँ पर थी और भीड़ में काफ़ी शोर हो रहा था। अब जो ज्वाला सिंह थे, पर जो ज्वाला सिंह है वो अब तक वहाँ अखाड़े में मुकाबला करने के लिए नहीं पहुँचे थे। पूरे पूरे के पूरे मिथिला राज्य में उन्हें ढूंढा गया पर वो कहीं नहीं मिले। इसलिए जो गोनू झा थे उन्हें ही जो विजेता है वो घोषित कर दिया गया और उन्हें इस जीत के लिए बहुत सारे पुरस्कार भी दिए गए। जो महाराज थे मिथिला राज्य के, उनके चेहरे पर बहुत मुस्कान बन रही थी। वो बहुत खुश हो रहे थे क्योंकि जो उनके राज्य का सम्मान था वो बच गया था।
अब जो पर जो ईर्ष्यालु दरबारी थे, यानी जो गोनू झा से चिढ़ते थे दरबारी, वो गोनू झा की जीत सुनकर जल रहे थे, यानी वो गोनू झा से चिढ़ने लगे। तब महाराज ने गोनू झा को अपने पास बुलाकर पूछा कि ये मुकाबले में तुमने जीत कैसे हासिल की? तब गोनू झा बोले, महाराज, मैंने उस ज्वाला सिंह को सुर लय ताल के जाल में बाँध दिया। मैंने उसे कहा कि जो कुश्ती का मुकाबला है, हम सुर लय ताल से लड़ेंगे तो इस बारे में वो सोचने लगा कि कुश्ती का मुकाबला सुर लय ताल में कैसे लड़ते हैं। और यही जो कारण था वो इसमें वो फंस गया और यही उसके हार का कारण रहा। और बाकी जो का जो काम है, एक दरबारी ने पूरा कर दिया। आपके जो राज्य का दरबारी है, वो रात को ज्वाला सिंह के अतिथि गृह में जो आपका है वहाँ पर गया और उसने मेरे बारे में दो चार बातें जो है बढ़ा चढ़ा कर बता दी। इससे जो ज्वाला सिंह है वो डर गया और वो यहाँ से चला गया। महाराज, सच तो ये है कि अगर कोई भी अगर किसी भी लड़ाई को हमें जीतना है तो हमें अपने शरीर बल के साथ साथ अपने जो बुद्धि बल है उसमें भी हमें मजबूत और दृढ़ होना चाहिए, जो कि ज्वाला सिंह ने नहीं किया। ना, ज्वाला सिंह सिर्फ शारीरिक बल के ऊपर जो निर्भर रहा, इस कारण वो मुकाबला करने से पहले ही यहाँ से चला गया। इसीलिए जो ज्वाला सिंह है उसका मनोबल टूटा था। ये बात सुनकर जो महाराज हैं वो बहुत खुश हुए और उन्होंने कहा, अरे वाह गोनू झा, तुमने तो जो मिथिला राज्य है हमारा उसका जो सम्मान है वो बचा लिया और हम तुमसे बहुत खुश हैं। ये बात सुनकर गोनू झा भी बहुत खुश हुए कि मेरे कारण जो मेरे राज्य का सम्मान है वो बच गया। तो बच्चों, इस पाठ से हमें यही शिक्षा मिलती है कि हमें अपने शारीरिक बल के साथ साथ अपनी जो बुद्धि बल है उसे भी प्रयोग करना चाहिए, तभी हम हर कार्य को संपन्न कर सकते हैं। एक कहावत भी है कि मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। कि अगर हम अपने मन में सोच लेते हैं कि हम इस कार्य को पूरा नहीं कर सकते और हम हार जाएँगे तो हम उस कार्य में को पूरा करने में अवश्य ही हारेंगे। पर अगर हम मन में सोचते हैं कि हम इस कार्य में जीतेंगे तो हम उस कार्य को अवश्य ही दृढ़ निश्चय से जीत पाएँगे और उस कार्य को पूरा कर पाएँगे। तो बच्चों, इस पाठ से जो शिक्षा मिलती है उस वो आपके ऊपर भी है। आप इस चीज़ को आप भी अपने ऊपर उतारिए कि अगर आप किसी कार्य को करते हैं तो उसे पूरे दृढ़ निश्चय से, पूरी बुद्धि बल के साथ उस कार्य को पूरा करें ताकि आप उस काम में सफलता प्राप्त कर सकें। आज जितना कराया गया है उसे आप पढ़ें, बाकी का जो है वो हम अगली वीडियो में करेंगे। ठीक है, thank you.